इंडिये सरकार के अगले पांच वर्सों के लिए हमारी पार्टी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है यह संकल्प पत्र मोदी का गारंटी कार्ड है अगले पांच वर्सों के लिए मोदी की गारंटी है कि हम देश में गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाएंगे अगले पांच वर्स के लिए अब हम देखते हैं कि आज कल हर परिवार में हर परिवार में होती है क्योंकि अब आयू लंबी हो रही है और जो बेटा कमाता है या बेटी कमाती है उसके लिए अपने बुजूर्ग माबाप को समारना कोई मुश्किल काम नहीं होता है कर लेते हैं लेकिन अगर कोई बिमारी आ गई तो फिर परिवार में सब के लिए दिक्कत होती है कि अब पैसा बुजुर्गों के लिए कितना खर्चा करें, बच्चों के लिए खर्चा कितना करें, एक प्रकार से उसके सारे सपने ढूल जाते हैं और इसलिए मोदी ने ताय किया कि मेरे सभी परिवार के जो लोग रोजी रोटी कमाने के लिए महनत करते हैं, उनका बोज मैं कैसे कम करूँ और इसलिए हमने सतर साल की उपर के, जितने भी भुजुर्ग हमारे देश में हैं, सतर साल की उमर के हर भुजुर्ग माता पिता को, उनकी बिमारी में अब इलाज क्या काम, जिम्मेवारी मोदी कर रहेगा, आपके इस बेटे की रहेगा सतर साल से उपर के हर किसी को, आईश्मान योजना का लाब मिलेगा हम मुद्रा योजना के तहट अब, युवाओं को बीस लाख रुपिय तक की मदद देंगे एंडिये सरकार अगले पांच वर्सों में तीन करोड महिलाओं को लखपती दीजी बनाने के लिए काम करेंगे और इन सारे प्रयासों को हमारी जो महराष्ट की त्रिपूटी है, सिंदे जी, पड़नविज जी, अजित पवार जी, उनकी सरकार और तेजी से आगे बढ़ाएगी